अपने बाज बाहू बल के द्वारा, अपने उंगलियों के हुनर के द्वारा, अपने काउचले के द्वारा विश्व का रदे जीत सकें, ऐसे नवजवानों का सामर्द हम त्यार करना जागे। किसी भी देश के लिए उसकी सबसे बड़ी ताकत होती है युवा, यहीं वज़ा है कि मोदी सरकार ने साल 2014 में अपने पहले कारेकाल से ही युवाओं पर खास ध्यान दिया, उनके लिए सरकार मुद्रा योजना लेकर आई, तो वहीं ऐसे युवा जो किसी वज़ा से पढ़ाई छोड़ चुके हैं, उनके लिए प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना लागू की गई। जिसका उदेश है ऐसे युवाओं को नौकरी के लिए तयार करना, उनमें छिपी प्रतिभा को निखारना जो किसी वज़ा से स्कूल छोड़ चुके हैं, या फिर कम पढ़े लिखे हैं, ऐसे युवाओं को कौशल विकास योजना के तहट सरकार बिजनस से जुड़ी ट्र कि जितने बच्चे स्कूल जाते हैं, सेकंटरी में उससे कम हो जाते हैं, हाइर सेकंटरी में उससे कम हो जाते हैं, कॉलेजी में उसंख्या और गिर जाती हैं, और टॉप पर तो बहुत कम लोग पहुंचते हैं, तो यह सब जाते कहा हैं, और जो जाते हैं, उनका क्या होता जो उपर जाएं उनकी तो सब प्रकार की चिंता होती है लेकिन जो रह जाए उसकी भी तो होनी चाहिए कि नहीं होनी चाहिए यह हमारा मिशन उन लोगों के लिए है जो रह जाते हैं देश का कोई नौजवान हाथ फैला करके कुछ मांगने के लिए तयार नहीं है वो दैनिये जिन्द की जीना नहीं चाहता है वो आत्म सम्मान से जीना चाहता है इस योजना में सरकार की ओर से युवाओं को करीब 8000 रुपे की पुरसकार राशी भी दी जाती है पूर्स पूरा करने के बाद आपको एक सर्टिफिकेट दिया जाएगा जो पूरे देश में वैद होगा योजना के तहत तिमाही, छमाही और सालाना के अंतराल पर रेजिस्ट्रेशन करने की प्रक्रिया होती है इसमें दी जाने वाली ट्रेनिंग को सेक्टर स्किल काउंसिल आयोजित करती है इसके बाद यदि कैंडिडेट इसे पास कर लेते हैं तो सरकारी प्रमाण पत्र और स्किल कार्ट दिया जाता है इससे उन्हें नौकरी मिलने में आसानी होती है कर दो कि अध्यूद का विकास जोजना हम जुआ के लिए बहुत जादा फादे मंदे अर यहां पर जब तक मैं यहां पर कोरसी निंहीं किया था यहां पर काने से पवरे लगनिया कोरां में नहीं प्कुरसे करने मोडा हुद को सब्सक्किनिदीब है किन अफेल कर दो में थार्मुंध के अपने कीरियर चैनल को से नां पहुचा सकता हूं तो यह एकेवास को रिट ब local के जैइंक जाप करा निर गॉंब उन से से और मेरी सालरी आज 9000 पर हैं जो भी चुवाएं अभी भी मदलब ठीक है फाल तू मनलब घोम रहे हैं जो भी प्यरजगार घोम रहे हैं जो भी मदलब आस तक उनको ठीक है अब असाई प्लेटफॉर्म नहीं मिला हुआ है वो इस प्रदानमंदी को असल विकास योजना से यहां पर ट्रैनिंग देते हैं जुनियर सफ्टर डेवलोपर की तो इसके थू मैंने ट्रैनिंग लिए और मैं अभी अच्छी जगाप्लेश हो गया हूं थू प्रियम की वार मेरे फादर है चुटा था मेरे फादर का बिजनस है और अभी मैं यहां पर जॉब करता हूं त यहां पर ट्रैनिंग के साथ साथ प्लेस्मेंट भी मिलता है तो ज्यादा से ज्यादा लोग को इसका इसका बनना चाहिए और बेरोजगारी को दूर करना चाहिए कोई सरकार अभी तक इसी योजना लाई नहीं थी और ये PM के अफ़िदान की कोशल योजना बहुत अच्छी है जो के इंदर सरकार के दोरा नहीं उद्ध कराती है और इससे बहुत लोगों को बेरोजगार लोगों को फायदा हो दो दो मोदी सरकार के कोशल विकास योजना में साथ चरण हैं कैसे करे रेजिस्ट्रेशन कोशल विकास योजना के तहत ट्रेणिंग लेने के लिए आपको सबसे पहले रेजिस्ट्रेशन कराना होगा रेजिस्ट्रेशन आप PMKVY वेबसाइट पर जाकर ऑनलाइन कर सकते हैं PMKVY वेबसाइट के होम पेज पर आपको दाई तरफ दो लिंक दिखेगा नोटिस और क्विक लिंक्स आपको क्विक लिंक्स पर क्लिक करना होगा जिसके बाद एक नया पेज खुल कर आएगा जिसमें आपको दो अप्शन्स दिखेंगे रेजिस्टर अज ट्रेनिंग प्रुवाइडर और रेजिस्टर अज अज चैंडिडेट आप रेजिस्टर अज चैंडिडेट पर क्लिक करेंगे तो इस तरह का फॉर्म खुलेगा जिसे आपको भरना है फॉर्म में अपना नाम, पिता का नाम, जन्तिथी, जेंडर, इमेल, आईडी, एजुकेशन, पिन कोड, स्टेट डिस्ट्रिक्ट, इत्यादी जानकारी सही सही भर कर फॉर्म को सब्मिट कर देना होगा फॉर्म सब्मिट करने के बाद आपको इसकी सूचना, रेजिस्टर्ड इमेल आईडी और मुबाइल नंबर पर दे दी जाएगी इस योजना से जुड़ी आप किसी भी तरह की जानकारी के लिए वेबसाइट पर दिये किसी भी नंबर पर संपर कर सकते हैं प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना के तहट कंस्ट्रक्शन, इलेक्ट्रोनिक्स और हार्टबेर, फूट प्रसेसिंग, फरनिचर, फिटिंग, हैंडीक्राफ्ट, जेम्स वजूलरी और लेधर टेकनॉलिजी के साथ-साथ करीब 40 तकनीकी कोर्स हैं इनमें लोगों को प्रशिक्षित कर नौकरी या व्यवसाइज शुरू करने योग ये बनाया जाता है। इस योजना का फायदा उठाने के लिए आपके पास आधार कार्ड, दो पासपोर्ट साइज फोटो और आपके परिवार के किसी सदसे का आधार कार्ड होना जरूरी आधार कार्ड है। विश्व युवा काउशल दिवस मना रहा है। भारत भी उस अवसर पर एक महत्वपूर्ण कदम उठा रहा है। कुछ दिन पुर्व पुरे विश्व ने आंतराश्तिय यूगा दिवस मनाया। और हमारे देश के लोगों को ताजू हुआ कि दुनिया हमारी तरफ इस तरत देख रही है क्या। हमें कभी विश्वास ही नहीं था कि विश्व कभी हमारी तरफ भी गर्व के साथ देखता है। विश्व योगा दिवस पर हमने अनुभव किया कि आज पुरा विश्व भारत के प्रती एक बड़े आदर और गर्व के साथ देखता है। है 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 हमारे यहां सिख्षा के समन्द में बहुत सारी चर्चा होती रहती है कि जितने बच्चे स्कूल जाते हैं सेकंटरी में उससे कम हो जाते हैं हाईर सेकंटरी में उससे कम हो जाते हैं कॉलेजीज में उसंख्या और गिर जाती है और टॉप पर तो बहुत कम लोग पहुते हैं तो यह सब जाते कहा हैं और जो जाते हैं उनका क्या होता है जो उपर जाएं उनकी तो सब प्रकार की चिंता होती है लेकिन जो रह जाएं उसकी भी तो होनी चाहिए कि नहीं होनी चाहिए यह हमारा मिशन उन लोगों के लिए है जो रह जाते हैं और रह कौन जाते हैं अमीर परिवार का बच्चा नहीं रह जाता है उसको तो कुछ नो कुछ मिल जाता है पैत्रु परिंपरा से जो रह जाता है वो गरीब का बच्चा होता है और एक प्रकार से हमने बहुत योजना पुर्वक गरीबी के खिलाब एक जंग छेड़ा है और ये जंग जीतना है और ये गरीबी खिलाब का जंग जीतने के लिए गरीब की ही मुझे फोज बनानी है हर गरीब मेरा फोजी है हर गरीब नौजवान मेरा फोजी है उनी की ताकत से उनी के बलबुते पर ये गरीबी के खिलाब जंग जीतना है अज़ देश का कोई नवजवान हाथ फैला करके कुछ मांगने के लिए तैयार नहीं है वो दैनिये जिन्द की जीना नहीं चाहता है वो आत्म सम्मान से जीना चाहता है वो गर्व से जीना चाहता है स्कील कौशल्य सामर्थ इसरफ जेब में रुपिय लाता ऐसा नहीं है वो जीवन में आत्म विश्वाज भर देता है जीवन में एक नई ताकत भर देता है उसे भरोसा होता है कि दुनिया में कहीं पर भी जाओंगा मेरे पास ये ताकत है मैं अपना पेट भर लूँगा मैं कभी भीठ नहीं मागोगा ये सामर्थ उसके बीतर आता है और इसलिए ये स्कील डवलप्मेंट ये सिरफ पेट भरने के लिए जेब भरने का कारकम नहीं है ये हमारे गरीब परिवारों में एक नया आत्म विस्वार भरना और देश में एक नई उर्जा लाने का प्रयास हमारे ये सालों से हमने सद्यों से सुना है अमीर परिवारों में क्या बात होती हो तो हमें मालूम नहीं है लेकिन हम जिस समाज जीवन से आते हैं हम अक्सर सुना करते थे हमारे परिवार में अगल बगल में सब कुछे हमारे पिता जी और हमारे नवजवान साथियों के पिता जी यही कहते थे अरे भाई कुछ काम शिखो अपने पैरों पर खड़े हो जाना हमारे देश में मद्यंबर, निम्म मद्यंबर, गरीब परिवारों में ये सहज बोला जाता है बारा-पंद्रा साल का बच्चा हुआ तो मावाब यही कहता है भाई कुछ काम शिखो अपने पैरों पर खड़े हो जाओ अगर जो बात हमारे घर घर में गुंजती है वो सरकार के कानों तक क्यों नहीं पहुंचती है